जहां आपको बता दें इस वक्त की बड़ी खबर, जहां हाई कोर्ट ने झारखंड की कानून व्यवस्था पर कड़ी टिप्पणी की है। हाई कोर्ट ने झारखंड के कानून व्यवस्था को विफल बताया है। बता दें कि देवघर सिविल कोर्ट में हुई गोलीबारी पर हाई कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया है। इस पूरे मामले पर राज्य सरकार से हाई कोर्ट ने जवाब मांगा है और 8 जुलाई को मामले की अगली सुनवाई होगी। तो बड़ी खबर आपको बता दें कि हाई कोर्ट ने झारखंड की कानून व्यवस्था पर कड़ी टिप्पणी की है, जहां उन्होंने कानून व्यवस्था को विफल बताया है। बता दें कि देवघर सिविल कोर्ट में हुई गोलीबारी पर हाई कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए राज्य सरकार से इस पूरे गोलीबारी के मामले पर जवाब मांगा है। हाईकोर्ट अब इस पूरे मामले पर अगली सुनवाई 8 जुलाई को करेगा। तो बड़ी खबर झारखंड से। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए रुख करेंगे अपने सहयोगी पंकज प्रसून का, जो हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। पंकज, हाई कोर्ट ने कानून व्यवस्था को पूरी तरह से विफल बताया। इसके साथ ही देवघर में जो गोलीबारी की घटना हुई है कोर्ट परिसर में, उसे लेकर के भी राज्य सरकार से जवाब मांगा है। क्या है पूरी जानकारी?
देखिए खुशबू, ये बहुत बड़ी खबर है। झारखंड हाईकोर्ट ने देवघर कोर्ट परिसर में हुए गोलीकांड पर स्वतः संज्ञान लिया है और उन्होंने बेहद तल्ख टिप्पणी की है।
जी।
जो चीफ जस्टिस रवि रंजन है, उन्होंने कहा कि झारखंड में चल क्या रहा है, कोई भी कभी भी किसी को मार देता है। उन्होंने एक, एक जो बच्चे की हथौड़े से मारकर हत्या का रेफरेंस दिया। उन्होंने कहा धनबाद में जज के साथ जो हुआ, देवघर कोर्ट परिसर में उन्होंने कहा कि पटना के अमित सिंह नामक एक युवक को लाया गया था यहाँ पेशी के लिए, उसकी कोर्ट परिसर में हत्या कर दी जाती है। तो झारखंड, उन्होंने कहा कि झारखंड की कानून व्यवस्था की हालत बेहद खस्ता हाल है, बेहद लचर है। उन्होंने इसके साथ ही देवघर कोर्ट परिसर के सुरक्षा ऑडिट के आदेश दिए हैं। दरअसल पूरा मामला यह है कि जब ये कांड हुआ था, जो देवघर में एक कैदी को पेशी के लिए लाया गया था और वहां गोली मारकर उसकी हत्या कर दी गई। इसके बाद जिला सत्र न्यायाधीश जो देवघर कोर्ट के हैं, उन्होंने एक पत्र लिखा था झारखंड हाईकोर्ट को और उसी पत्र पे संज्ञान लेते हुए इस पूरे मामले को झारखंड हाईकोर्ट ने जनहित याचिका में बदल दिया है और जनहित याचिका में बदलते वक्त ये तल्ख टिप्पणियां की हैं। जी खुशबू।
जी, देवघर कोर्ट परिसर में जो ये गोलीबारी की घटना हुई थी पंकज, वो क्या है, उस पर पूरी जानकारी दीजिए।
देखिए खुशबू, बिहटा से एक विचाराधीन कैदी को यहाँ पेशी के लिए लाया गया था, उसकी गवाही होनी थी। जब वो गवाही देकर जैसे ही बाहर निकला, कोर्ट परिसर के अंदर ही वो मौजूद था, तभी अज्ञात अपराधियों ने गोली मारकर उसकी हत्या कर दी थी। और वो उस वक्त हुआ था जब पूरी भीड़ भाड़ थी वहां पे, पिस्टल छोड़ के भले ही भाग गया। लेकिन इस पूरे मामले को लेकर कोर्ट जो, जो भी झारखंड के जो की जो अदालतें हैं, उनकी सुरक्षा को लेकर एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया था।
दूसरी बात कि कई ऐसे वारदात हुए हैं पिछले डेढ़ दो सालों के अंदर जिससे जिसका रेफरेंस हाईकोर्ट ने दिया है। उन्होंने कहा है कि झारखंड में कानून व्यवस्था की स्थिति ऐसी लगती है कि मानो सरकार के हाथ से निकल गई है। उन्होंने दो उदाहरण दिए जो चीफ जस्टिस है। उन्होंने कहा कि एक बच्चे की हथौड़ा से मारकर हत्या कर दी जाती है, कोर्ट में आपका मर्डर हो जाता है, जज को कोई ठोकर मार के चला जाता है, आप पता नहीं लगा पाते। हर जगह ऐसा लगता है जैसे जो आपराधिक तत्व हैं वो अपना काम करके चले जा रहे हैं और पुलिस के पास कोई क्लू नहीं है। इन्हीं सब लेकर, इन्हीं सब बातों को लेकर जो मुख्य न्यायाधीश हैं उन्होंने तल्ख टिप्पणी की है। उन्होंने कहा है कि झारखंड की कानून व्यवस्था बेहद लचर है, बेहद खस्ताहाल है। इसके साथ ही उन्होंने जो देवघर कोर्ट परिषद की सुरक्षा के ऑडिट के आदेश दिए हैं।
जी, तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया पंकज। तो आपको बता दें कि हाई कोर्ट ने झारखंड की कानून व्यवस्था पर कड़ी टिप्पणी की है। इसके साथ ही हाई कोर्ट ने कहा है कि झारखंड झारखंड में कानून व्यवस्था पूरी तरह से विफल है। बता दें कि देवघर सिविल कोर्ट में हुई गोलीबारी पर हाई कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया है और राज्य सरकार से इस पूरे मामले पर जवाब मांगा है। अगली सुनवाई इस पूरे मामले पर 8 जुलाई को होगी।